आप सब उमीद है के खेरियत से होंगे अपने अपने घरों में महफूज होंगे विवर्स आइम बैक विद मैं निव रेसिपी सो आज की जो रेसिपी है उसका नेम है चिकन शाशलिक स्टिक्स अगर आपको फुल रेसिपी चाहिए तो इसके लिए ज़रूरी है के वीडियो को एंड तक देखें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें आए मैं आपके साथ इसकी फुल रेसिपी शेयर करती हूँ सो जितने भी इंग्रीडियोंट्स रुकायर थे वो मैंने यहां काउंटर पर रख दिये हैं और इसमें सबसे पहले हमारे पास चिकन है चिकन बोंड ले यह तकरीब हाफ केजी चिकन है हमारे पास और साथ में नमक कुटी हुई लाल मिर्चे और हल्दी थोड़ी सी लेंग हाफ टेबल स्पून कुटा हुआ गरम मिसाला वन टेबल स्पून ऑफ जिंजर गालिक पेस्ट और दही लेंगे हम तकरीबन फोर टेबल स्पून इसके इलावा यहां शिमला मिर्च प्यास ट्रमाटर हैं इनको क्यूब्स में काटेंगे हम और यह जो स्टिक्स हैं इस आर ह इसके अंदर हम सारे स्पाइसिज एड़ करते हैं करते हैं स्पाइसिज एड़ करने के बाद इसको थोड़ी देर मेरिनेट होने के लिए रख जेंगे जब तक हम अपनी वेजिटेबल्स को कट करेंगे स्टिक्स पर लगाएंगे इस वीडियो को एंड तक देखें यह बहुत ही मज़े की रेसिपी है और बहुत ही जटपट रेसिपी है इसको जरूर मिसमत कीज़ेगा इतने खटे खटे मज़े के बनेंगे सो स्टिक्स पर हम लोग सबसे पहले इसी तरह से चिकन लगाएंगे उसके बाद ये शिमला मिर्च लगाएं सेम जैसे ममा कर रही है वैसे ये प्यास लगाएंगे उसके बाद टुमाटर फिर चिकन लगाएं और उसके बाद दुबारा से वेजिटेबल्स लगाएं और इस तरह से जितनी आपको चाहिएं उतनी स्टिक्स आप लोग तियार कर लें तो हमारी यहां पर सारी शाश्लिक स्टिक्स त्यार हो गई हैं अब हम इनको ग्रिल पैन में फ्राइ करेंगे पैन में पहले ऑईल डालें और स्टिक्स को फ्राइ करें फ्लेम आपने बिल्कुल लो रखना है ताकि चिकन जो है वो अंदर तक गल जाए यह देखें जी हमारे मज़दार स्टिक्स त्यार हो रही हैं और इसको हर थोड़ी देर बाद टर्ण करें ताकि अच्छे से जो है चिकन वो अंदर तक गल जाए यह देखें जी कितना अच्छा सा कलर आ गया है इसका गोल्डन गोल्डन सा और यह बहुती मज़दार सी खुश्वू है इसकी हर जगा और इतने मज़दार सी स्टिक्स त्यार हो रही हैं अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो जरूर इसको ट्रा होपफुली आप लोगों को रेसिपी भी बहुत अच्छी लगी होगी इसकी और इतनी एजी सी है मुझे उमीद है कि आप लोगों को पसंदाया होगा मेरा वीलोग और बाकी वीलोग को भी इसी तहां से लाइक करें और यह वाला वीलोग जरूर ट्राइ कीजएगा इसमें को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें चलते हूं अपने वीलोग के साथ मुझे दीज़े इजाज़त अला हफीज